यहाँ पर क्वेश्चन है, how can parties be reformed? Reform का मतलब कैसे उनमें बदलाव लाया जा सकता है। तो क्या हम पार्टीज में बदलाव ला सकते हैं? अब ये जो भी हमने अभी तक चैलेंजेस पढ़े, इसके लिए या इनको फेस करने के लिए political parties को सबसे पहले अपने को बदलना होगा। अब सबसे बड़ा सवाल आता है कि क्या political parties तैयार हैं अपने को बदलने के लिए, और अगर वो तैयार हैं तो अभी तक उनको बदलने से इतने दिन तक कौन रोक रहा था? अगर वो तैयार नहीं है तो क्या जोर जबरदस्ती से उनको बदला जा सकता है? जो पूरी दुनिया के नागरिक हैं वो यही सब सवाल से जूझ रहे हैं। इतना आसान नहीं है इस क्वेश्चन का आंसर देना। डेमोक्रेसी के अंदर जो फाइनल डिसीजन होता है वो मेनली लिया जाता है उन लीडर्स के द्वारा जो political party को रिप्रेजेंट करती है। हम जो लोग हैं जो वोट करते हैं वो उनको रिप्लेस तो कर सकते हैं, पर उनकी जगह हम कोई और सेट जो है पार्टी लीडर्स का वो खड़ा कर देंगे। अगर सब के सब जो है वो बदलना नहीं चाहते तो उनको कोई मजबूर कैसे कर सकता है कि वो अपने में चेंज लाएं। आप देखते हैं कुछ यहाँ पर रिसेंट कोशिशें और सजेशंस जो हमारी कंट्री में दी गई हैं ताकि हम रिफॉर्म कर सकें political parties को और उनके लीडर्स को। जो हमारा संविधान है उसमें बदलाव किया गया था ताकि जो इलेक्टेड एमएलएज या एमपीज हैं वो पार्टीज ना बदलें, उसको रोका जाए, इसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव किया गया। मेनली ये इसलिए किया गया था क्योंकि बहुत सारे जो चुने हुए प्रतिनिधि थे वो इन्वॉल्व होते थे डिफेक्शन में, ताकि वो मिनिस्टर्स बन सके या कैश रिवॉर्ड्स के लिए वो जो है काम करते थे मेनली, कि उनको जो है इससे कैश रिवॉर्ड मिलेगा या वो मिनिस्टर बना दिए जाएंगे। अब यहाँ आता है सवाल डिफेक्शन। डिफेक्शन मतलब क्या हुआ, यहाँ आप देख सकते हो ग्लॉसरी में दिया है कि पार्टी को बदलना, एक पार्टी से दूसरी पार्टी में शिफ्ट हो जाना। क्यों? क्योंकि वो अगर चुन ली गई तो उनको जो है उसको ज्वाइन कर लेंगे तो उनको फायदा हो जाएगा। तो मेनली जो ये चुने हुए प्रतिनिधि हैं ये यही काम करते थे, सिर्फ मिनिस्टर बने रहे या उनको उसके बदले में इतना अवार्ड मिल जाए, रिवॉर्ड मिल जाए, जिससे उनको जो है फायदा हो। तो कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव किया गया ताकि ये जो चुने हुए एमएलएज और एमपीज हैं ये पार्टी ना बदले। अब जो हमारा कानून है वो ये कहता है कि अगर कोई भी एमएलए या एमपी अपनी पार्टीज को बदलता है तो वो जो है अपनी जो लेजिस्लेचर की सीट है उसे खो देगा। अब ये जो नया कानून आया इससे जो डिफेक्शन हो रहा था उसको कम करने में काफी मदद मिली। वहीं पर एक डिसेंट भी जो है वो ज्यादा मुश्किल कर दिया। अब इससे क्या हो गया कि कोई भी डिसेंट करना और डिफिकल्ट बना दिया। डिसेंट का मतलब होता है असहमति।
अब आप चाहे सहमत नहीं ही हैं तो भी आपको उसी पार्टी में रहना पड़ेगा। तो चाहे एम एल एज हो या एम पीज हो, इनको एक्सेप्ट करना पड़ रहा था जो भी पार्टी लीडर डिसाइड कर रहे। दूसरा है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर पास किया ताकि जो पैसे का प्रभाव है या जो क्रिमिनल्स का प्रभाव है उसे कम किया जाए। अब मैंडेटरी कर दिया गया हर कैंडिडेट के लिए कि जो भी इलेक्शन लड़ रहा है उसको एक एफिडेविट फाइल करना पड़ेगा जिसमें वो अपनी सारी प्रॉपर्टी के डिटेल्स बताएगा या फिर कोई क्रिमिनल केस उसके अगेंस्ट पेंडिंग तो नहीं है, इस बात का उसको खुलासा करना होगा। एफिडेविट, यहाँ पर आप ग्लॉसरी में देखिए, एफिडेविट का मतलब दिया है एक साइन डॉक्यूमेंट जो कि सबमिट किया जाता है ऑफिसर को, जहाँ पर पर्सन जो है वो एक शपथ वाला पत्र देता है उसकी पर्सनल इंफॉर्मेशन से संबंधित। अब इस नए सिस्टम से क्या हुआ, बहुत सारी इंफॉर्मेशन पब्लिक को अवेलेबल हो गई। अभी भी कोई सिस्टम ऐसा नहीं है ये चेक करने के लिए कि जो इंफॉर्मेशन इन कैंडिडेट्स के द्वारा दी गई है वो सच है या नहीं। अब हम ये नहीं जानते कि इससे क्या जो इन्फ्लुएंस है रिच और क्रिमिनल्स का, उसमें कमी आई है। तीसरा पॉइंट है कि जो इलेक्शन कमीशन है उसने एक ऑर्डर पास किया ये ज़रूरी करते हुए political parties के लिए कि उनको अपने जो ऑर्गेनाइजेशनल इलेक्शंस हैं उनको होल्ड करना होगा और फाइल करने होंगे इनकम टैक्स रिटर्न्स। पार्टीज ने जो है इसको करना शुरू कर दिया, पर समटाइम्स ये कह सकते हैं एक औपचारिकता है। इसमें ये क्लियर नहीं है कि इस कदम से क्या बहुत बड़े स्तर पे इंटरनल डेमोक्रेसी जो है वो होगी पार्टी, political parties के अंदर। मतलब political parties में अंदरूनी तौर पर क्या लोकतंत्र आएगा, यह हम क्लियर नहीं कह सकते। बहुत सारे और भी सजेशंस हैं जो दिए जाते हैं ताकि political parties में बदलाव हो। एक लॉ बनाया गया है, कानून बनाया गया है ताकि रेगुलेट किया जा सके जो इंटरनल अफेयर्स होते हैं political parties की। कंपलसरी बोला जाता है political parties को कि वो अपना रजिस्टर जो है मेंबर्स का उसको मेंटेन करे, अपना खुद का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसे फॉलो करे, अपनी एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी हो उनकी, और अगर बाई चांस पार्टी में कोई डिस्प्यूट होता है तो वो उसको जज के तौर पे उस केस के लिए एक्ट कर सके या ओपन इलेक्शंस कराए हायर पोस्ट पर अपॉइंट करने के लिए। ये बिल्कुल मैंडेटरी किया गया है political parties के लिए कि वो जो है मिनिमम नंबर ऑफ टिकट्स लगभग वन थर्ड देंगी वुमेन कैंडिडेट्स को। इसी तरह से एक कोटा होगा वुमेन के लिए डिसीजन मेकिंग बॉडीज जो है पार्टी की उसके अंदर। स्टेट फंडिंग करी जाएगी इलेक्शंस की। गवर्नमेंट जो है वो पार्टीज को पैसा देगी उनके इलेक्शन एक्सपेंसेस को यानी खर्चों को सपोर्ट करने के लिए। ये सपोर्ट दिया जा सकता है आपके पेट्रोल, पेपर, टेलीफोन इन सब की फॉर्म में।
या आप कैश दे सकते हैं कि आप किस आधार पर कैश देंगे कि आपके द्वारा उस पर्टिकुलर पार्टी के द्वारा कितने वोट सिक्योर्ड किए गए थे लास्ट इलेक्शन में, उसके बेसिस पर उनको कैश भी दिया जा सकता है। ये जो सजेशंस हैं अभी एक्सेप्ट नहीं किए गए हैं political parties के द्वारा। अब ये कब एक्सेप्ट होंगे? तभी जो है जब भी ये एक्सेप्ट होंगे तभी समझ लो उसमें कुछ इंप्रूवमेंट आएगा। पर हमें बहुत केयरफुल होना चाहिए इन लीगल सॉल्यूशंस को लेकर जो कि पॉलिटिकल प्रॉब्लम से संबंधित है। ओवर रेगुलेशन अगर political parties का हो गया तो वो भी जो है उल्टा प्रभाव डाल सकता है। इससे क्या होगा, सारी पार्टीज जो है वो नए नए तरीके ढूंढेंगी कानून को चीट करने के, या political parties सहमत नहीं होंगी कि वो लॉ को पास कराएं जब तक कि उनको खुद को वो पसंद नहीं आता। दो और तरीके हैं जिससे political parties को बदला जा सकता है। एक, क्या लोग जो हैं प्रेशर डालें political parties पे, इसको करा जा सकता है पिटिशंस के थ्रू, पब्लिसिटी के या एजिटेशंस जो विरोध होता है उसके through. Ordinary citizens, pressure groups और मूवमेंट्स और यहाँ तक कि मीडिया बहुत इंपॉर्टेंट रोल इसमें प्ले करते हैं। अगर political parties को ऐसा लगता है कि वो पब्लिक सपोर्ट को खो देंगी अगर बाई चांस उन्होंने अपने में बदलाव नहीं किया, तो वो ज़्यादा सीरियसली सोचेंगे इस रिफॉर्म्स के बारे में। दो political parties इंप्रूव कर सकती हैं अगर वो चाहती चाहती हैं कि political parties को ज्वाइन करें, मतलब जो political parties को ज्वाइन करना चाहते हैं तभी जो है दो political parties में इम्प्रूवमेंट आ सकता है। क्वालिटी जो डेमोक्रेसी की है वो पूरी तरह से डिपेंड करती है कि किस हद तक पब्लिक का पार्टिसिपेशन है, मतलब पब्लिक की हिस्सेदारी है। बहुत मुश्किल होता है रिफॉर्म करना पॉलिटिक्स को अगर जो साधारण नागरिक है वो उसमें हिस्सा नहीं लेता और सिंपली बाहर से जो है आलोचना करता है। अगर पॉलिटिक्स खराब है तो उसकी समस्या को सॉल्व करा जा सकता है ज़्यादा बेटर पॉलिटिक्स से। तो इसके बारे में जो है हम फिर बात करेंगे हमारे फाइनल चैप्टर में। तो ये था आपका चैप्टर, आपको अच्छा लगा, समझ में आया, सब्सक्राइब कीजिए ASA Education. बाय।